जेई जिनिंदर दोस्तों, जेईन पाच्छाला आपका स्वागत करता है आज का यह मेरा वीडियो है कि जेईन में होली का क्या महत्व है होली का त्योहर भारतिय त्योहरों में एक अपनी धंका, अनुखा और निराला त्योहर है अन्य तियोहारों में देव, मूर्तियां की पूजा होती है परंतु इस तियोहार में किसी मूर्ति की पूजा नहीं की जाती अपितु कूडा, कच्छना, गंदगी, आधी जलाई जाती है यह तियोहार बुराईयों के विध्वन्स का प्रतीक है अन्यतियोहारों की भांती इस तियोहार के मूल में भी मानव जाती की समानता भाईचारा और परस्पर का मनोमालन्य मिटाकर एक दूसरे के संग हर्ष उल्लास मनाने की भावना निहित है किन्तु धीरे धीरे इसमें विकृतियां आ गई है वैसे हर एक परंपरा में पर्व या तियोहार का प्रारम किसी खास उद्देश के साथ ही होता है या तियोहार खेतों में फसल तैयार होने की खुशी में मनाया जाता है होली की अगनी में नए अन्न की बालों को भून कर खाने के पीछे नई फसल का स्वाद लेने की भावना छुपी है इस त्योहार की एक सबसे बड़ी विशेष्टा कहें या इसका उद्देश्य कहें कि इसमें सामाजिक समानता का बीज विद्यमान है होली में कीचड, मिट्टी उचानना, असब्य भाशा बोलना, भद्दे और अशील मजाक करना यह तो मुर्ख एवं अज्ञानियों का काम है मनोविनोद और मनोरंजन के लिए अशलीलता की जरूरत नहीं है किसी के कपड़े गंदे करके उसे रंगना यह तो मुर्खता का काम है विजाती का परस्पर अशलील अभध्र व्यवार होली में पशुता का प्रतीक माना गया है इसलिए प्रतीक त्योहार वपर्व मनाने में विवेक वज्ञान होना जरूरी है विवेक पूर्वक त्योहार मनाया जाए तो त्योहार आनंताई होता है उल्लास और उमंग देता है होली के त्योहार में कच्चे रंग का उप्योग होता है कच्चा रंग हमें सूचित करता है जीवन में सुख दुख के प्रसंग होते हैं कटुता, मान, अपमान आधी के भी प्रसंग बनते हैं, परंतु उन रंगों को मन पर जमने मत दो, किसी की कटु शब्द, अपमान जनक व्यावार, द्वेश और शत्रुता के भाव जो भी तुमारे साथ हुए, उन्हें मिटा दो, उन रंगों को उड़ा दो, गुलाल के रं पुरानों व्यावारों को भुला जाओ, और मन को फिर साफ सुत्रा रखो, तभी तो रंग बिरंगी होली आपके जीवन की सुख और प्रसंता देगी, आनंद और उल्लाज देगी, होली की पौरानिक कथा हिंदु पुरानों में तथा जेन कथा साहित्य में भी आती है, ज कोई वनिक कन्या थी, जो स्वभाव से चंचल और कामुप्रवर्ती वाली थी, वह चरित्र से ब्रश्ठ होकर भी लोगों में अपने सतित्व की जूटी प्रतिष्टा स्थापित करना चाहती थी, और इस उद्देशी की पूर्ती के लिए वह अपनी शिक्षिका परिवरा पूर्ण कुटी में रहती थी, होलीका ने अवसर देख कर फालगुनी पूर्निमा के दिन पूर्ण कुटी में सोई परिवराजिका समेत कुटिया जला दी, लोगों ने चारों और यह मिथ्य प्रचार कर डाला कि होलीका सती हो गई, उसने अपनी शील रक्षा के लिए आत जो व्यंतरी बन गई थी, उसने उस होलीका के दुराचार का भांडा फोड़ा, तब लोग होलीका के नाम पर कीचड उचानने लगे, उसे गालियां देने लगे, और प्रतिवर्ष उस दुराचारिनी को जलाने का उपकरम होने लगा, जैसे दशरे पर रावन का पुतला जलाया जाता है, वैसे ही होली पर दुराचारिनी होलीका को जलाया जाता है, इस प्रकार होली को असत्य और दुराचार का नाश करने वाले तियोहार के रूप में मनाने की प्रेदना देते हैं, असदाचार ब्रश्टाचार के उपर सदाचार की विजय करना यही होलीका के आख्यान का संदेश है धन्यवाद